नमस्कार, आप सभी का अगेंस्ट करप्शन 99 में बहुत बहुत स्वागत है। आज हम लोग जानेंगे अंचल कार्यालय में किसी भी तरह का आपका सरकारी काम ससमय नहीं किया जा रहा है या परेशान किया जा रहा है तो इसके बारे में बिहार लोक शिकायत अधिकार अधिनियम के तहत किस प्रकार शिकायतवाद दायर कर सकते हैं, वो भी बिना किसी पैसे के निःशुल्क शिकायतवाद दायर किया जाता है। चलिए, जो इस चैनल से पहली बार जुड़े हुए हैं वो अवश्य सब्सक्राइब कर लें तथा बेल आइकन को दबाकर ऑल पर भी क्लिक कर लें तथा इसे इतना शेयर करें कि इसे हर भारतीय को इसकी जानकारी हो सके, जो इससे अपना लाभ आसानी से ले सकें तथा एक लाइक अवश्य कर देंगे। तो चलिए, मैं प्रपत्र को lok sikayat niwaran पदाधिकारी के समक्ष किस प्रकार भरेंगे उसकी जानकारी प्राप्त करेंगे। तो यह प्रपत्र वन है, आवेदन का प्रपत्र नियम तीन। यह अगर फॉर्म आप लोगों को उपलब्ध है, यह लोक शिकायत केंद्र पर निःशुल्क उपलब्ध कराया जाता है। यदि आपके पास कोई फॉर्म नहीं है तो आप सादे कागज़ पर भी इस प्रकार लिखकर भी आप शिकायत दर्ज कर सकते हैं। तो देखिए, मैंने यहाँ विभागीय lok sikayat niwaran पदाधिकारी, राजस्व एवं भूमि सुधार विभाग के समक्ष शिकायत करने के लिए यह प्रपत्र वन भरा है। परिवादी अपना नाम लिखेंगे, पिता का नाम लिखेंगे, अपना पूरा पता लिखेंगे, राज्य, जिला, पिन कोड सहित लिख देंगे, मोबाइल नंबर लिखेंगे। परिवादी क्या लाभ या राहत चाहते हैं। मैंने यहाँ अंचल कार्यालय से संबंधित शिकायत किया है, जहाँ नकल समय पर नहीं मिलता है अभिलेख का, बाज़ाब्ता नकल भी नहीं मिलता है, या मिलता है तो उसके लिए अधिक पैसे मांगे जाते हैं, मनमानी ढंग से रुपया वसूला जाता है, या किसी का ज़मीन का मापी का कार्य ससमय अंचल कार्यालय से नहीं हो पा रहा है, या किसी भी तरह का कार्य आपका निष्पादन होने में विलम्ब हो रहा है, दाखिल खारिज का कार्य विलम्ब हो रहा है, या जो भी कार्य विलम्ब हो रहा है, इससे संबंधित शिकायतवाद आप दायर कर सकते हैं। मैंने यहाँ तीन बिंदुओं पर मुख्य रूप से शिकायत किया है कि दाखिल खारिज का वाद ससमय नहीं किया जाता है और दाखिल खारिज वाद संख्या से संबंधित संपूर्ण अभिलेख का नकल भी प्रदान नहीं किया जाता है और ज़मीन की मापी के लिए भी ससमय ठीक से कार्य नहीं किया जाता है। तो देखिए, मैंने लिखा है दाखिल खारिज वाद संख्या इतना निष्पादन कर मुझे दाखिल खारिज वाद संख्या इतना के संपूर्ण अभिलेख का नकल प्रदान करते हुए संलग्न पेज में वर्णित ज़मीन को मापी करवाते हुए अंचल कार्यालय में दाखिल खारिज व अन्य काम ससमय करवाने के संबंध में। इसमें अलग से पन्ना लगाया जा सकता है, जिसमें मैंने लगाया है, इसके पीछे है, वो भी मैं आप लोगों को दिखा दूंगा। ख है पदाधिकारी और विभाग का नाम जिसके परिवाद संबंधित हो। मैंने जिला मधेपुरा अंतर्गत अंचलाधिकारी आलमनगर की शिकायत की है। यह बिहार राज्य से संबंधित है। राजस्व एवं भूमि सुधार विभाग का यह कार्यालय है। दस्तावेज का ब्यौरा यदि परिवादी के समर्थ में दस्तावेज संलग्न हो, जो भी आप आवेदन दिए हो वहाँ अंचल कार्यालय में या किसी भी कार्यालय में, उसका एक छायाप्रति लगा देंगे या जो भी उसके साथ आपको साक्ष्य है वो लगा देंगे एक दो नंबर में। तो मैंने दिया है बात संख्या इतना के नकल हेतु जो आवेदन दिया है उसका संलग्न है। दाखिल खारिज वाद संख्या इतना में दिए हुए आवेदन की प्रति संलग्न है और पूर्व में किए गए शिकायत पर किए गए निर्णय का आदेश संलग्न है। साथ में है क्या परिवाद पहले भी किया गया था, मैंने किया था तो किस विभाग का, तो गृह विभाग और राजस्व एवं भूमि सुधार विभाग का किया था, इसलिए मैंने लिख दिया। हाँ, जो नहीं किए हैं वो नहीं लिखेंगे। पहले से किए गए परिवाद पर जवाब प्राप्त है, हाँ प्राप्त है। यदि हाँ तो उसका ब्यौरा दें। तो मैंने गृह विभाग की शिकायत मैं अपनी माँ के नाम से करवाया था और राजस्व एवं भूमि सुधार विभाग में शिकायत अपने पिताजी के नाम से करवाया था। तो मैंने लिखा है मेरी माँ दयारानी देवी के नाम से परिवाद संख्या इतना दायर किया गया था, जिसमें आदेश मेरी माँ के पक्ष में है। मेरे पिता के द्वारा ससमय अंचल कार्यालय में काम निष्पादन हेतु परिवाद संख्या इतना से दायर किया गया था, जिसमें केवल कर्मी की कमी होने के कारण वाद का निष्पादन होने में विलंब बताया गया था। उस समय कर्मी के कमी के कारण वाद होने में देरी का बहाना बनाकर अंचलाधिकारी बच गए थे, इसलिए मैंने पुनः इसमें शिकायत खुद के नाम से किया है। अंचलाधिकारी और अन्य अंचल के कर्मी आप लोग भी जानते ही होंगे, वो अपना प्राइवेट मुंशी रखते हैं तथा निजी व्यक्ति रखकर जनता से रुपया पैसा की मांग करते हैं और मनमानी रुपया तहसील कर मनमानी ढंग से कार्य किया करते हैं। इसलिए मैंने यहाँ शिकायत किया है। नौ में है कोई अन्य सूचना जिसका आवेदन में उल्लेख करना चाहे। भ्रष्टाचार के कारण कार्यालय में ससमय काम नहीं किया जाता है। निजी मुंशी द्वारा रुपया पैसा लेकर काम करवाया जाता है। जो भी आपको यहाँ कहना हो कार्यालय से संबंधित शिकायत वो यहाँ दे सकते हैं, अपना हस्ताक्षर करेंगे, दिनांक लिखेंगे। इस प्रकार आप प्रपत्र एक lok sikayat niwaran अधिकार अधिनियम 2015 के तहत आप पूरा फॉर्म भर लिए। अब इसके साथ जो भी आप इस पॉइंट में कमी है जो आप नहीं लिख पा रहे हैं, जैसे पाँच में मैंने लिखा है, अलग से पन्ने लगाए जा सकते हैं। तो इस प्रकार आप सादे कागज़ पर भी जो कुछ लिखना चाहें आप लिखकर इसी ढंग से आप अपना हस्ताक्षर करके उसके साथ अटैच कर देंगे। और इसके साथ जो भी आपने आवेदन दिया हो, चाहे अभिलेख निकालने हेतु, मैंने देखिए ये अभिलेख निकालने हेतु एक आवेदन दिया था जिसमें मुझे अभिलेख का बाज़ाब्ता नकल नहीं दिया गया है, जिसकी शिकायत मैं कर रहा हूँ। इस प्रकार पूर्व में किए गए वाद का यह निष्पादन किया गया था lok sikayat niwaran के द्वारा ही। इसकी छायाप्रति भी मैंने दी है तथा भूमि संबंधी मापी का मैंने जो वर्णन किया है, ये भूमि संबंधी मापी का एलपीसी सर्टिफिकेट है, जिसे मुझे भूमि नापी अंचल कार्यालय के माध्यम से करवानी है। आप लोग भी इस प्रकार यदि कोई समस्या आ रहा हो अंचल कार्यालय से या प्रखंड कार्यालय से या किसी भी कार्यालय से, तो आप लोग लोक शिकायत अधिकार अधिनियम का प्रयोग कर अपने कार्य को शीघ्र करवा सकते हैं, वो भी निःशुल्क। जय हिंद।